Mutton kandi बहुत ही टेस्टी स्टार्टर की रेसिपी है। बाहर से रहेगा ये क्रिस्पी और अंदर से रहेगा एकदम जूसी और सॉफ्ट। मिनटों में ये रेसिपी आप बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो सबसे पहले मटन को बॉईल कर लेंगे। इसके लिए प्रेशर कुकर में डालेंगे आधा किलो मटन। ये Boneless Mutton है जिसके मैंने छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं। इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट, एक बड़ा चम्मच भरकर डाल देते हैं हरी मिर्चों का पेस्ट, या फिर मिर्चों को आप क्रश करके भी डाल सकते हैं। हल्दी थोड़ी सी डाल लेते हैं, एक चौथाई चम्मच। नमक मटन के हिसाब का करीब एक चम्मच डाल लेते हैं। पानी इसमें बहुत थोड़ा सा डालेंगे, तो मैं आधा कप डाल रही हूँ। पानी बस इतना रहना चाहिए जिसमें मटन पककर सॉफ्ट हो जाए। सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा लेंगे। पाँच से छः सीटी मीडियम फ्लेम पर आ जाए तब तक हम मटन को पका लेंगे। मटन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करेंगे, 90 टू 95% पक जाए तब तक इसे पका लेना है। मटन पक चुका है, ढक्कन हटा लेंगे। थोड़ा सा पानी इसमें रह गया है। फ्लेम को मैं हाई कर रही हूँ और इसका पानी हम सुखा लेते हैं। पानी सूख जाए इसके बाद इसे ठंडा कर लेंगे और ठंडा करके इसे निकाल लेंगे एक बोल में। अब इसमें कुछ पाउडर मसाले डाल लेंगे। एक चम्मच भरकर मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्चें डाल रही हूँ, इससे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। तीखेपन के लिए हमने हरी मिर्च डाली हुई है। आधा चम्मच डालेंगे चाट मसाले का पाउडर, एक चम्मच डालते हैं जीरे का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाले का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर और इसमें आधे नींबू का रस निचोड़ लेते हैं। नमक हमने पहले डाला हुआ है और चाट मसाले में भी नमक है, इसलिए हम इसमें नमक नहीं ऐड करेंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। मटन पर अच्छी तरह से मसाला लिपट जाए इसके बाद हम इसे इस तरह की स्कूअर स्टिक्स पर डाल लेंगे। ये छोटी स्कूअर स्टिक्स मैंने ली हैं जिन्हें फ्राई करने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। तो तीन से चार जितनी भी बोटियां आप इस पर डालना चाहते हैं उतनी इस पर डाल सकते हैं। ये सारी स्टिक्स रेडी हो जाए इसके बाद हम इसे चावल के आटे में इस तरह से कोट कर लेंगे। चावल के आटे से ये बहुत ही क्रिस्पी बनकर रेडी होगा। आप चाहें तो इस पर कॉर्नफ्लावर या फिर मैदे की कोटिंग भी लगा सकते हैं। चावल का आटा सारी मटन की कांडी पर लगा लेंगे और इसके बाद हमें इसे अंडे से कोट कर लेना है। तो ये दो अंडे फेंटे हुए हैं, मटन कांडी को अच्छी तरह से इस पर कोट कर लेंगे। ये सारी मटन कांडी को अब हमें डीप फ्राई कर लेना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे पकाएंगे क्योंकि अंदर से मटन एकदम सॉफ्ट है, बस बाहर की कोटिंग को हमें क्रिस्पी करना है। दूसरी तरफ से भी मटन कांडी को अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। हल्का सा इस पर गोल्डन कलर आ जाए बस तब हम सारा तेल ड्रेन करके इसे निकाल लेते हैं। मज़ेदार सी आसानी से बन जाने वाली मटन स्टार्टर की रेसिपी मटन कांडी बनकर रेडी हो गई है। इसे आप हरी चटनी, नींबू, सैलेड के साथ सर्व कर लीजिए।